हेलो अब्ली वन बेरी वेलकम टू अबर चैनल ओल्लाइन जी एस वाई दिभाकर एंड दिस है सत्यम पर्मा तो यहाँ पर अपन लोग डिसकस कर रहे थे जोग्राफी के कोशन्स को जोके अपन लोग यूनिट वाईस एंड टॉपिक बाई डिसकस कर रहे थे तो यहाँ पर अब लोग का जो टॉपिक चल रहा था प्रिक्टिकल जोग्राफी जिसमें जी आईस का जी पीएस का इन सभी कोशन्स को डिसकस कर रहे थे उसी को आगे बढ़ाएंगे अगर आप लोग चैनल पर नए है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लेंगे और अपने फ्रेंड्स को सियर करेंगे ठीक है चलिए पहला कुशन आप दिया गया है एर्गोग्राफ के प्रनीता थे एगेडीज एजी ओल्गिलपी एके लोबेग या फिर ए रोबिन्स तो कौन थे जिन्नोंने एर्गोग्राफ का अबिसकार किया था तो इसके जो आंसर हो जाएगा आप लोगों अनुसार विश्व में निर्वनी करण की बार सिक राखी क्या है तीस से पचास लाख हेक्टेर सतर से सो लाख हेक्टेर सो से दो सो लाख हेक्टेर या फिर सो से डेर सो लाख हेक्टेर से अधिक तो क्या है यहाँ पे निर्वनी करण की देखिए निर्वनी करण में आप ल पत्यज़वन की बार्शिक रासी है वो कितनी है वो आप लोगों की 500 लाख हेक्टेर से अधिक हो जाएगी D option आप लोगों का correct हो जाएगा ठीक है देख लीजिए यहाँ पर इसकी दी गई है कितना कितना है सदावारवन कितने है 46 लाख हेक्टेर में है पत्यज़वन जो कि 60 point 66 लाख हेक्टेर में है सुस्क 151 18 लाख हेक्टेर जगाय में है ए 30 सुस पत्यज़वन ये 13.41 लाख हेक्टेर और जो परवतीवन है ये 25 लाख हेक्टेर में टोटल जो है 153.07 लाख हेक्टेर है जोके 150 लाख से अधिक है ठीक है चलिए आगे बढ़िए मांचेत्र कलामा धरातल के बास्तविक सर्वेच्छन से मांचेत्रों के प्रक्रम की संपूर संखला सम्मिलित है या परिभासा दी गई थी किसके दौरा Robbins के दौरा Rayz के दौरा Monk House के दौरा या फिर Killabi के दौरा किसके दौरा ये वाली भी आख्या दी गई थी आंसर कीजिए अगर आप लोगोगों को पता है जितने भी आंसर आप लोगों को अगर आ रहे हैं ओपिसो मीटर का प्रयोग किया जाता है छेत्रफल मापन में, दिसा मापन में, दूरी मापन में या फिर प्रवड़ता मापन में तो जो ओपिसो मीटर है इसका ओपियोग कहां पर किया जाता है इसका जो ओपियोग है वो किया जाता है दूरी मापन में ठीक है चलिए आगे बढ़िए निम्लिकित में से कौन सा ब्रहद मापक मानचित्र है एटलस के नकसे बित्ती मानचित्र इस्तलाकरती मानचित्र या फिरकेतों का नकसा कौन सा मानचित्र हो जाएगा जो कि ब्रहद मानचित्र हो जाएगा जो कि ब्रहद मानचित्र के कई सार तो यहाँ पे सबसे छोटा कौन सा होगा जो खेतों का नक्सा होगा इसके जो मापनी होगी वो बड़ी हो जाएगी ठीक है? D option आप लोगों का correct हो जाएगा आगे बढ़िए ये देखिए आपे ब्याख्या दी गई है जिसमें किसी ग्राम का मानचित्र खेतों की सीमा है नक्सा मार्ग, जलास है कुए, पूजा ग्रे, सारव जने किस्तल एवं ब्यक्तिगत भूमी चेत्रों को प्रदिशित किया जाता हो क्या कहलाता है भूसंपत्ति मानचित्र कहलाता है जबकि पर्याप्त मात्रा में ब्रहत मापनी पर बना कोई मानचित्र जिसमें प्रतेक लक्षण को आकरती एवं इस्तिती को देखकर उसे धरातल पर पहचाना जा सके उसको बोला जाता है क्या इस्तलाकरती मानचित्र या नहीं कि उस पर इसी ताइप का इस्तल बना दिया जाता है जैसे कि कहीं पर मंदर है तो एक छोटा सा मंदर बना दिया कहीं पर नदिया है तो वो नदियों का जैसे बिलू-बिलू बना दिया और जो आपके पेड होते हैं आप पेड बना दिये जाए तो वो क्या होता है इस्तला करती मानचित्र होता है यह क्या होते हैं ब्रहद मापनी के अंतरगत आते हैं चेक है चलिए आगे बढ़िए संचित आपतर के लिए दिये गए निमलिकित मैं से कौन सा कूट द्रस से भूमी प्रतिदर्स लेंडिस्केप मॉडल को सही सही निरूपित करता है DEM है DRG है DLG या फिर DTM है A और B सही हो जाएगा B और C सही है A और D सही है या फिर C और D सही है क्या option आप लोग correct को करेंगे बताइए फटापर से तो देखिए जो आपका लेंडिस्केप मॉडल को बात कर रहा है द्रस से भूमी प्रतिदर्स को बात कर रहा है तो आपका एक तो हो जाएगा DEM हो जाएगा और साथ में दूसरा आपका DTM हो जाएगा ठीक है दोनों किसके लिए हो जाएंगे आपके ये आपके द्रस से भूमी प्रतिदर्स के लिए निरूपित करते हैं A और D आपका C आप्शन में करेक्ट है C सही हो जाएगा आगे बढ़िये और आप लोग के लिए एक सूचना ये है Notification आप लोगों ने पढ़ लिया हो अगर किसी ने MP में जो PhD जीवाजी उनिवस्टी में PhD का फॉर्म फिल किया था और किसी ने अगर जो आपका intense exam हुआ था वो दिया था जोगरफी का तो जोगरफी और political science इन दो के exam क्या है आपके फिर सी होने है technical issue था इसमें तो वो exam आपका अभी date नहीं आई है तो अगर आपको notification नहीं मिला अगर किसी ने दिया है तो आप लोग थोड़ा सा इस पर नजर रखिएगा आने वाला है date का भी चलिए National Remote Sensing Agency इस्तित है नई दिल्ली में, बैंगलूरू में, हैदराबाद में, दहरादूर में कहां पर है ये आपकी National Remote Sensing Agency तो ये आपकी इस्तित है है हैदराबाद में C option correct हो जाएगा अगर answer आप लोग को आ रहे हैं तो आप लोग answer comment में लिखते जाएगा ठीक है क्योंकि जून में आप लोगों के बहुत सारे जून के बाद में जुलाई में एकजाम आने वाले हैं जो कि टीचिंग से related रहेंगे जिसमें TGT, PGT और आपका net तो होने ही बाला है SET भी कई सारे स्टेट के होने वाले हैं तो अब थोड़ा सा seriously लीजिए चलिए यहाँ पर देखिए जो National Remote Sensing Agency है यह हैदराबाद में है Remote Sensing Institute of India यह दहरादून में है इसरो का मख्याल है बैंगलूरू में है और जो DRDO है इसका मख्याल है नई देली में है याद रखिएगा यह आपके एक्जाम पूच्छन पूचे जाते हैं सेट एक्जाम हो जाएगा, टीजीटी बगरा है, इसमें पूछा जा सकता है, और जो आपके पिएजडी एंट्रेंस एक्जाम होते हैं, उसमें इसी तरीके कुछन पूछे जाते हैं, आगे बढ़िये, नेक्ष्ट देखिए आपे, भारतिय नेशनल एटलस एवं थिमेटिक मैपिंग संगठन का संस्तापक निर्देशक नेमले कितमे से कौन था, जोर्ज कुरियन, पी दयाल, एसपी चटर जी या फिर एसम अली, कौन थे बताईए, जो कि थिमेटिक मैपिंग संगठन के संस्ता आपक एवा निदेशक रहेते, इसका जो आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, एसपी चटर जी रहेते, सी ओप्सन आपका करेक्ट हो जाएगा, और ये जो संस्तान है, कहां पर अभी आपन लोगों ने देखा था, दहरादून में ये वाला संस्तान, एटलस, ये उन थीमेटिक में अपक संगठन है, इसका संस्तान कहां पर है, दहरादून में है, संस्ता पक कौन रहेते, एसपी चटर जी रहेते, आगे बढ़िए, चलिए, सूची एक, सूची दो के साथ में पन लोगों को मिलाना, यहां पर सैटलाइट दी गई है, उनकी उचाईयों के अनुसार इनको लगा लेते हैं, कौन सकी उचाई कितनी है, यहां पर IRS 1A दिया गया है, इसकी उचाई पूछी गई है, स्पॉर्ट 3, लेंड सैट एवं इनसेट सीरीज, तो देखे जो IRS 1A है या फिर बन ए है, इसकी जो उचाई है, वो कितनी हो जाएगी, 9 32 किलो मेटर है, स्पॉर्ट 3 की यहां पर जो हाइट हो जाएगी, वो 832 है, लेंड सैट की हाइट 705 किलो मेटर है, इनसेट सीरीज की हाइट 36,000 किलो मेटर है, ठीक है, ओप्सन जो आपका करेक्ट हो जाएगा, वो ए हो रहा है करेक्ट, ठीक है, चलिए आगे बढ़िए, चलिए, किस उपगरी आक्रों से सम्मद्य चित्रों का उपयोग भूकर मान चित्र के विपल के रूप में किया जाता है, लेंड सैट TM के, स्पॉर्ट X, S के, इनसेट 1B के, या फिर आइको नॉस के, तो किसका किया जाता है यहापर, ओप्सन जो आपका करेक्ट हो जाएग आइको नॉस उपगरे से आक्रों से सम्मद्य चित्रों का उपयोग भूकर मान चित्र के विकल्प के रूप में किया जाता है, अमेरिका द्वारा सन 1999 में प्रछेपित या उच्छ विवेदन वाला उपगरे है, इसका प्रमुकुद्दे से प्रत्वी को धरातल के उच्छ को प्राप्त करने का समय, उपगरे की कच्छी विसेश्ता, विस्तार एवं छेतर पर आधारित होती है, इसका विवेदन अभी तक सबसे अधिक कितना हुआ है, एक मीटर है, ठीक है, चलिए आगे बढ़िए, निमलिकित में से कौन भूत उल्लेकालिक उपगरे है, लेंड किसकी देता है, मौसम संबन्दी जानकारी ये देता है, विवे आप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा, ये देखिए, इसकी ब्याख्या दी गई है, मीटियो सेट जो के मौसम संबन्दी जानकारी देने के लिए, उपयोग किया जाने वाला एक भूत उल्लेकालिक कैसा है ये वो तोल्य कालिक है लेंड से प्रत्यु संस्तान प्रद्धोग की सैटलाइट है यह संयक्तुराज अमेरिका के नासा विबाग द्वारा छुड़ा गया है यह सैटलाइट संसादन प्रबंदन हेतु बहुत अपयोगी आंकड़े भेज रहा है यह सैटलाइट इस प्रकार बनाए गए है कि प्रत्वी धरातल के तत्यों का मानचित्रन एवं अनुसरमण अंतिच से ही कर सके ठीक है चलिए आके बढ़िए एक डिर महीने से क्या है कि तबियत इतनी खराब थी पता नहीं क्या हो गया था ब्लेड भी नहीं बढ़ रहा था जब मैं रिपोर्ट करा रही थी तो उसमें भी सब नॉर्मल आ रहा था और अभी भी एकदम से ठीक नहीं है गला ठीक नहीं हो पा रहा है तो आप लोग थोड़ा सा एड़ेस कर लेना ठीक है चलिए नेक्ष्ट देखिए निमनांकित मैं से कौन जी आईयस का अभीयब है आकडा निवेस प्रमाणन उपपद्यती या फिर आकडा प्रतिवेदन उपपद्यती आकडा भंडारन एवं पुने प्राप्ति उपपद्यती आकडा युक्ति युक्रता तथा समिक्छा उपपद्यती तो कौन सा होगा जो कि जी आईयस का अभीयब माना जाएगा आंसर कीजिए फटापड से अगर आप लोग को आंसर आ रहा है तो देखिए जो जी आईयस का अभीयब होगा वो आपका आकडा भंडारन एवं पुने प्राप्ति उपपद्यती हो जाएगा ठीक है C option correct हो जाएगा यहाँ पर ब्याख्या दी गई है इसकी ब्याख्या देख लीजिए जी आईयस भहवलिक सूचना तंतर इसको हिंदी में बुला जाता है एक ऐसा तंतर है जो कि संगड़क पराधारित है संगड़क क्या होता है आपका कंप्यूटर होता है इससे भूसंदर्वित भहुचर आकड़ों का प्रसंसक्रण तता बिसलेशन किया जाता है जी आईयस से बंद छेत्रों प्रमुक सड़कों तता प्रसासनिक सीमाओं को दर्साना आसान हो जाता है भूमी सूचना पढ़ाली पर्यावणी सूचना पढ़ाली भौकल एक सूचना तंतर के प्रमुक उधारण है ठीक है कौन-कौन से हो जाएंगे जो आपकी भूमी सूचना पढ़ाली है पर्यावणी है सूचना पढ़ाली है सब किसके हैं भौकल एक सूचना पढ़ाली के उधारण हो जाएंगे चलिए आगे पढ़िए निम लिकित में से कौन सी विशेस्ता हैं GIS को अन्य पढ़ालियों से अलग करती है कौन कौन सी विशेस्ता हो जाएंगी मानचित्र बनाना और सामान निकरत आउटपुट इस्थाने के वह इस्थाने काकणों को सम्मधित करना मानचित्र का अभी कलपन और रूपरे का या फिर उपर लेक्त सभी हो जाएगा तो देखिए जो GIS की विशेस्ता हैं वो अन्य पढ़ालियों से अलग करती है वो क्या हो जाएगा इस्थाने काकणों को सम्मधित करना ये किसकी विशेस्ता होती है जी आईएस की विशेस्ता होती है भी ओप्सन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा चलिए आगे बढ़िए बैक्टर और राष्टर डेटा का अप्योग किसमे किया जाता है ग्लोबल पोजिस्टनिंग सिस्टम में रिमोट सिस्टम में या फिर जी ओप्सन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा ठीक है चलिए आगे बढ़िए अब यहाँ पर आप लोगों को सूची एक सूची दो दी गई है पारम परिगुन के रंग दिये गए है कौन से छेतर का कौन सा रंग होता है करसी छेतर दिया गया है जलासे दिया गया है निर्मित दिया गया है अकरसे अवसिष्ट दिया गया है तो देखी जो करसी छेतर होता है इसका कलर कैसा होता है अगर आप लोग को पता हो तो यहाँ पर पीदा कलर जो होता है वो करसी छेतर का होता है इसके बाद में जलासे होता है जलासे का कौन सा कलर हो जाएगा जलासे का कलर हमेशा नीला होता है और जो निर्मित होता है भवन बगएरा ये सब कैसे होते हैं लाल होते हैं और ये तो हरी पर लग गया हटाई इसको ठीक है निर्मित कैसा होता है यहाँ पर लाल हो जाएगा जो अक्रस्य अफसेस्ट हो जाएगा वो आपका भूरा होता है ठीक है हरा कोई नहीं होगा यहाँ पर तो option आपका first का यहाँ पर एक मट यहाँ पर रिख लेते हैं five five की बार में three three की बार में यहां पर आपका first first के बाद में second हो जाएगा ठीक है चलिए यहां पर देख लेंगे अभी 5-3 first second 5-3 first second आपका C option correct है ठीक है चलिए आगे बढ़िए यहां पर देख लीजिए आप लोग एक बार और यहां आपका क्रसे छित्र पीला हो जाएगा जला से नीला हो जाएगा निर्मित लाल हो जाएगा अक्रस्ट अफस्ट आपके भूरा हो जाएगा ठीक है चलिए आगे बढ़िए GIS किसका लगू रूप है Global Institute for Soils का है Geographical International Studies का है Geographical Information System का या फिर Global Information Statistics का है तो देखिए जो GIS की full form पूची गई है इसकी full form क्या हो जाएगी Geographical Information System इसकी full form हो जाएगी ठीक है C option correct हो जाएगा आगे बढ़िए चलिए नेक्स्ट है याँ पर जब जहाज अंतराष्टी तितिरेखा को पश्चिम से पूरफ आपका ये कौन सा है ये पश्चिम है ये पूरफ है पश्चिम से पूरफ पार करता है तो उसकी तारीख क्या होगी एक दिन बढ़ जाएगी एक दिन गट जाएगी या फिर आदा दिन गट जाएगी या फिर आदा दिन गट जाती है क्या हो जाएगा ये पर देखिए जब पूरफ पश्चिम से पूरफ जाएगे तो आपका पूरा एक दिन बढ़ता है क्या होता है एक दिन बढ़ जाता है एक ओप्सन आप लोग का करेक्ट हो जाएगा ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट कॉशन है यहापे आप लोगों का निमलिकित मैंसे कौनसा जोड़ा गलत पूचा गया है याणी कि तीन सही है यह आप एक गलत दिया गया है तो पहला यहाँ पर बता रहां कि जो आईसो हाइट है इस से मापन की जाता है बर्सा का आईसो बार से यहाँ पर दव यही गलत डिया गया है चलिए आगे पड़िए नेक्ट गूशन देखिए, आपए. योजना आयोग तथा राष्टिय दूरस्थ संबेदन एजन्सी ने भारत को कितने जलवायू प्रदेशों में विभाजित किया हुआ है 14 में, 15 में, 16 में या फिर 17 में कितने में किया गया है तो बताइए आप लोग को अगर आंसर बता है तो देखिए जो राष्टिय दूरस्थ संबेदी जो संबेदन एजन्सी है इसने भारत को क्रशी जलवायू प्रदेशों में 15 में इसको बिवाजित किया गया है बी ओप्सन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा चले इसकी ब्याख्या देख लीजे योजनायोग अब क्या है नीतियायोग है जो कि नीतियायोग की नाम से जाना जाता है दोया चौदर से इसका भारती संविदान में कोई उलेख नहीं है अथा इसका गठन परामर्स ताईवे बिशिच्छा की संस्ता के रूप में सरकार के एक प्रलेख द्वारा हुआ है इसके स्वरूपेवन गठन में सरकार द्वारा समय समय पर परिवरतन किया जाता रहा है योजनायोक तता राष्टी सुदूरस्त संविदान एजंसी ने भारत को 15 क्रशी जलवाय उपर देश्व में बाटा हुआ है आगे बढ़िए भूमंडली इस्ततिकी प्रणाली उपगरह की प्रत्वी के केंद्र से उंचाई लगवक कितनी है कितनी इसकी हाइट हो जाएगी तो यह दिखिए जो भूमंडली इस्ततिकी प्रणाली उपगरह है इसकी जो हाइट होती है प्रत्वी से 36,600 किलोमेटर्स की टोटल हाइट होती है तो यह उप्सन आप लोग का करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़िए चलिए यहाँ प्रतर्सन बिदी दी गई है उनका उप्योग दिया गया है बिंदु मांचित्र है चक्रारेक है बढ़मात्री है इवं समताप्रेका है तो चलिए इनको मिला लीजिए जो बिंदु मानचेत्र है इसका उप्योग के जाता है जनसंक्या बितरण के लिए एका हो जाएगा यहाँ पर थर्ड चक्रारेख है चक्रारेख का आप लोग उप्योग करते हैं जो भूमी उप्योग के आँकडे होते हैं इस तरीके से आप लोग बनाते हैं जाएगा चक्रारेख का आपका भूमी उप्योग आखडे हो जाएंगे बनमाती से जनसंक्या का घनत्व माप पा जाता है समताक रिखाएं होती हैं जो किताप मान का समान बित्रम आपते हैं यहां पर आपका एक का थर्ड हो जाएगा थर्ड सेकिंड फोर्थ एमों फर्स्ट हो जाएगा ठीक है थर्ड सेकिंड फोर्थ एमों फर्स्ट है यह उप्योग हो जाएगा चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट है याँ पर प्रदर्शन बिदी दी गई है उनके उपयोग दी गई है समान रेखा, बिंदू, बिक्यन आरेख, एवन तारकारेख तो देखिए जो समान रेखा है उससे अपन लोग क्या मामते हैं संक्रमी प्रक्रती का बिन्यास मापन के जाता है बिन्दू से अभी अपन लोगों ने देखा था जन्संक्या का बिन्यास मापन जाता है और जो आपका प्रिक्यन आरेख है इससे मापन जाता है सह सम्बंध की प्रकरटी और आपका जो तारकारिक है उससे पवन की दिसाम आपई जाती है तो एक काया पर फोर्थ हो जाएगा फॉर्ष सेकिंड फर्स्ट टेवान थर्ड हो जाएगा C option आप लोग का correct हो जाएगा ठीक है यहाँ पर देख लीजिए एक बार और जो सम्मान रेखा होती है उसे संक्रमी प्रक्रति का बिन्यास मापा जाता है बिंदू अरेक से जो आपका जनसंक्या बिन्यास मापा जाता है बेकेन अरेक से आपका सहसंबंद के प्रक्रति मापी जाती है तारा कार एक से बवन की देशा मापी जाती है चलिए आगे बढ़िए सूची एक को सूचे दो से मिलाना है यह आपके उपगरा दिये गए है उनके देश दिये गए है कौन सा जो अपगरा है किस देश का है स्पोर्ट है जियर्स है मिट्योर 3 है यह आपका इंसेट दिया गया है तो देखिए जो स्पोर्ट है यह फ्रांस का है JS जो आपका है यह आपका USA का हो जाएगा छिक है JS किसका होगा यह आपका USA का हो जाएगा मिट्योर 3 यह आप लोगों का मिट्योर 3 रस्या का हो जाएगा और जो आपका इंसेट है, इंसेट भारत का हो जाएगा, आपका जो option correct हो जाएगा, दूसरा चौथा, तीसरा यह उन पहला, यह आपका A option correct हो जाएगा, ठीक है, चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट है, यहाप है, निमल कितन मैंसे, कौनसी उचाई सूर्थ उल्यकालेक धुर्वियक अच्छ से संबंदित है, 2000-6000 km इसकी उचाई होती है, 30-3600 km इसकी उचाई होती है, 300-1000 km इसकी तोटल उचाई होती है, तो इसका क्या correct हो जाएगा, सूरे तल्ले कालिक पूछा गया यह सूरे तल्ले कालिक की जो उचाही होती है 300 से 1000 मीटर होती है C option आप लोगों का correct हो जाएगा ठीक है तो यह हो कि आप लोगों का आज का session आज तक के आपके पूरे total यह जो आपके practical geography है इसके 400 questions हो चुके है 100 questions के करीब और बच्चे होंगे total जो आपका जोगराफी है practical geography के मेरे पास में question 500 के करीब में है तो बोग अभी अपर लोग कर लेंगे उसके बाद में next topic सुरू करेंगे ठीक है और यह आपको session कैसा लगा जरूर बताइएगा अब आज में थोड़ा साब को different लेगेगा लेकिन कुई बात नहीं चलता है यह सब तवियत है खराब होती है सही होती है मिलते है next session में तब तक के लिए धन्यवाद thanks for watching